नमस्कार सर, मेरा नाम राजू है। आज का टॉपिक है सिर्फ SMALL CAP लिया तो कितना Risky होगा। आप तो सिर्फ SMALL CAP लेने बोलते हैं, एएम कम है, एएम ज़्यादा है, बाद में क्या होगा। सब लोग कहते हैं कि multi cap, flexi cap, large cap, balance fund सब होना चाहिए पोर्टफोलियो में, पर आप सिर्फ SMALL CAP बोलते हैं लेने के लिए, तो कितना Risky होगा। तो इसके लिए मैं लास्ट टेन ईयर्स में जो टॉप का दिखता है Nippon, S B I, D S P, Kotak, Franklin, small cap, इसका बात करते हैं। यहाँ पे आते हैं लास्ट टेन ईयर्स में अगर आप देखते हैं तो ये फंड आते हैं, Nippon, S B I, D S P, Kotak, Franklin, इस तरह से। अब इसको अगर आप एस बी आई को टच करते हैं तो यहाँ पे नंबर ऑफ कंपनी जो है इसमें इस तरह से आता है कि आपने S B I small cap में पैसा डाला तो इतने कंपनी में आपका पैसा डाइवर्सिफाइड हो गया। कितना कंपनी है यहाँ पे? यहाँ पे टोटल है लगभग साठ, उनसठ साठ कंपनी में आपका पैसा डाइवर्सिफाइड हो गया। लेकिन आपने इसी तरह से पांच लिया तो ओवरलैप होगा। कितना ओवरलैप होगा, क्या होगा? तो मैंने क्या किया, पांचों कंपनी में जो आपने पैसा लगाया सबका स्टॉक्स एक जगह पे लेते आया। मतलब यदि आप पांच SMALL CAP में पैसा लगाते हैं तो नंबर ऑफ स्टॉक्स आपके पास कितना हो जाएगा, कितने जगह पे आपका पैसा डाइवर्सिफाइड हो जाएगा, ये सारे कंपनी का पैसा यहाँ पे, आपका पैसा यहाँ पे इन्वेस्टेड है सारे कंपनी में। मतलब हमारे पैसे को दिवालिया होने के लिए अगर हमने पांच SMALL CAP में इन्वेस्ट किया सिर्फ, तो इतने कंपनी को जीरो होना पड़ेगा तब जाके हमारा पैसा जीरो हो सकता है। वो कितना कंपनी है नंबर ऑफ स्टॉक्स, तो यहाँ देखते हैं डेढ़ सौ तक आ गया है, एक सौ साठ, एक सौ सत्तर, एक सौ सत्तर के आगे भी है यहाँ पे। टोटल अगर पांच स्टॉक में लगाते हैं पैसा, पांच SMALL CAP कंपनी में पैसा लगाते हैं, लमसम किया, SIP किया, जो भी किया, तो टोटल लगभग तीन सौ कंपनी में यहाँ पैसा हमारा इन्वेस्टेड हो जाता है। लगभग तीन सौ कंपनी में पैसा ये टोटल इन्वेस्टमेंट हो गया। हमने जैसे एस बी आई का सेलेक्ट किया था उसी तरह निप्पॉन का, डी एस पी का, सब मिला के आप देखेंगे तो ये पोर्टफोलियो इतने कंपनी में आपका पैसा डाइवर्सिफाइड हो जाता है। यानी कि आप दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार का SIP करते हैं या लमसम लगाए हैं, आपके पैसे को, हमारे पैसे को ख़त्म होने के लिए वो तीन सौ कंपनी को ख़त्म होना पड़ेगा। अब यहाँ पे पिछले दस साल में बात करें कि बारह लाख का प्लॉट किसी ने ना खरीद के ये SMALL CAP में पैसा डाला पिछले दस साल में, तो निप्पॉन India SMALL CAP ने बारह लाख का बनाया है डेढ़ करोड़ रुपया लगभग, उनतीस परसेंट का सालाना रिटर्न दिया है। एसबीआई SMALL CAP ने एक करोड़ छब्बीस लाख बनाया है। डीएसपी, कोटक, फ्रैंकलिन, इन सब का आप रिटर्न सबसे लास्ट में अगर एवरेज भी देखते हैं तो बाईस परसेंट का एवरेज रिटर्न मिला है। अगर हम इसी में SIP किए होते, आपने ये सोचा जैसे जॉब लगा कि एक फ्लैट बुक कर लेते हैं, प्लॉट बुक कर लेते हैं दो सौ गज का कॉर्नर वाला बर्फी साइज टुकड़ा, और पचास हज़ार पर मंथ का जो है ईएमआई चढ़ा दिया आपने। पचास हज़ार रुपये पर मंथ का ईएमआई पिछले दस साल से आपके जेब से जा रहा है।
वो प्लॉट, फ्लैट, बर्फी साइज का टुकड़ा कितना पैसे का हो गया है वो सब लोग भली भांति जानते हैं। पर यही पचास हज़ार रुपया का ई एम आई यहाँ पे ना जाके, लोन में ना जाके SMLL CAP में गया होता पिछले दस साल में, तो निपॉन India SMLL CAP में पचास पचास हज़ार रुपया पर मंथ पिछले दस साल में गया तो टोटल साठ लाख जमा हो गया मूलधन, आपके जेब से साठ लाख चला गया। और यहाँ पे आज पैसा है दस अक्टूबर दो हज़ार तेईस में दो करोड़ चौदह लाख। प्लॉट का, फ्लैट का, बर्फी साइज टुकड़ा का कितना हुआ होगा भली भांति आप अपने मन में सोचिए। यहाँ पे दो करोड़ चौदह लाख है। क्वांट SMLL CAP यहाँ पे साठ लाख का वैल्यू है दो करोड़ एक लाख बाईस हजार, तेईस परसेंट का रिटर्न दिया है। एसबीआई SMLL CAP तीसरे नंबर पे है, यहाँ पे साठ लाख रुपया का इसने बनाया है एक करोड़ एट्टी नाइन लाख, बाईस परसेंट का सालाना रिटर्न दिया है। एक्सिस SMLL CAP यहाँ पे साठ लाख जमा हुआ, वही पचास पचास हजार रुपया ई एम आई, एक करोड़ सेवेंटी नाइन लाख। सबसे लास्ट वाला अगर देखते हैं, पिछले दस साल का यहाँ पे बात है, आदित्य बिरला SMLL CAP साठ लाख का वैल्यू है एक करोड़ उनतीस लाख। क्या आपका प्लॉट एक करोड़ उनतीस लाख का प्लॉट फ्लैट है जो पचास पचास हजार रुपया का ई एम आई आपके जेब से गया पिछले दस साल में? अगर तो आंसर है कि है तो बस जो लिया लिया, अगला लेना है आपको SMLL CAP, और अगर नहीं हुआ है तो सेल करके SMLL CAP में लगा देना है। वो टॉप फाइव का आपको जब भी देखना है इन्वेस्ट करते समय तो ए एम वाइज आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो इस तरह से करके SMLL CAP में आप लंबे समय के लिए इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे अब कुछ कमेंट्स का बात करते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि बैंक एफडी में अगर तीन चार परसेंट का रिटर्न मिलेगा तो शेयर मार्केट में आठ से नौ परसेंट का रिटर्न मिलेगा। डेवलप कंट्री में इंटरेस्ट रेट कम हो रहा है तो उसी हिसाब से रिटर्न भी मार्केट का कम हो जाता है। सही बात है, एग्जैक्टली है। अगर जितना आपका एफडी है, मैं तो हमेशा बोलता हूँ कि उससे दो गुना ढाई गुना आप एक्सपेक्ट कीजिए कि मार्केट से मिलेगा। अगर इंटरेस्ट रेट भारत का तीन चार परसेंट हो जाएगा तो चार तिया बारह परसेंट तेरह परसेंट ही रिटर्न मिलेगा। तो जब इंटरेस्ट रेट इतना कम हो जाएगा तो हमारा कंट्री भी डेवलप कंट्री में आ जाएगा। जहां विकसित देश का आप बात करते हैं वहां भी मार्केट का रिटर्न कम है, पर वहां इंटरेस्ट भी पॉइंट फाइव वन परसेंट में है। तो इस तरह से करके अगर डेवलप होगा तो रिटर्न भी थोड़ा थोड़ा कम होगा। इसीलिए SMLL CAP में आपको लगाने बोलता हूँ, SMLL CAP में जाएंगे तो पंद्रह परसेंट तक रिटर्न आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगला है कि मैं न्यू इन्वेस्टर हूँ, आर्मी पर्सन में हूँ और मेरा पोर्टफोलियो रिव्यू कीजिए। निपॉन SMLL CAP में पच्चीस सौ, टाटा SMLL CAP में पच्चीस सौ, पराग पारिख में दो हज़ार, मोतीलाल मिड कैप में ढाई हज़ार, H D F C mid cap opportunity में ढाई हज़ार। पच्चीस साल तक करना है, पंद्रह से अठारह परसेंट का एक्सपेक्टेशन है, बिल्कुल अचीव हो जाएगा। इसको आप कंटिन्यू कीजिए, बीच बीच में इसमें टॉपअप कर सकते हैं, एक दो और SMLL CAP फर्दर पैसा आए तो जोड़ सकते हैं।
एक से डेढ़ करोड़ का पोर्टफोलियो इजीली बन जाएगा। बस आपको बीच में कार, प्लॉट, फ्लैट के लिए पैसा रिडीम करके नहीं लगाना है, कंटिन्यू कीजिए, टारगेट अचीव हो जाएगा। अगला कमेंट है कि रिटायर हो रहे हैं, डिफेंस पर्सनल हैं और रिटायरमेंट के बाद 10 से 15 लाख रुपया मिलेगा तो मंथली पे आउट के लिए कहाँ पैसा इन्वेस्ट करें। इसके लिए आप StarSip dot in में आप जाते हैं, यहाँ पे आप एस डब्ल्यू पी सेक्शन में जाएंगे 6 नंबर पे। एस डब्ल्यू पी सेक्शन में यहाँ पे आपको जितना पैसा मिल रहा है, जो भी पैसा आप लगाना चाह रहे हैं, 15 लाख है तो 15 लाख लिख लीजिए, 1 2 3 4 5, और यहाँ पे 10 लाख में 6000 बोलता हूँ मैं, तो 15 लाख है तो ग्यारह हज़ार रुपया यहाँ मेंशन कर दीजिए, ग्यारह हज़ार रुपया पर मंथ। पिछले 10 साल का यहाँ पे रिकॉर्ड बताया जा रहा है और इसको ए एम वाइज सेलेक्ट कर लीजिए। ए एम वाइज सेलेक्ट करेंगे तो सबसे ज़्यादा ए एम जिसमें है वो ऊपर आ जाएगा। एस बी आई का ए एम सबसे ज़्यादा है, S B I equity hybrid उनसठ हज़ार करोड़ यहाँ पे पैसा है। 15 लाख रुपए आपने लगाया, ये पिछले 10 साल का बात है, आगे क्या होगा कोई नहीं जानता है। 2013 से लेके 2023 तक पीछे 10 साल में कोई परमाणु बम नहीं गिरा है तो इस तरह का रिटर्न मिला है। अब अभी जो दो कंट्री में चल रहा है सब मिल के झोंकने लगे परमाणु बम, पूरा दुनिया तबाह कर दे तो सब कुछ जीरो हो जाएगा, ना हम होंगे ना आप होंगे, ये ना मचमच फंड होगा। पिछले का बात कर सकते हैं, आगे क्या होगा कल सुबह ये कोई नहीं जानता है। 15 लाख रुपया रखा, ग्यारह हजार रुपये पर मंथ लिया तो टोटल विड्रॉ कर लिया चौदह लाख तीस हजार, और आज 10 साल के बाद बैलेंस भी बचा हुआ है इक्यावन लाख रुपया। 16% का रिटर्न यहाँ पे दिया है एस बी आई ने। अगर आई सी आई सी का बात करें तो 15 लाख इन्वेस्ट हुआ है, पैसा जो टोटल विड्रॉ हो गया, यहाँ टोटल विड्रॉ तो उतना ही हुआ चौदह लाख तीस हज़ार, और आज बैलेंस बचा है इकसठ लाख छियासठ हज़ार। तो चार फंड में एक S B I, I C I C I, H D F C और केनरा, इसमें बराबर बराबर लगा दीजिए और बराबर बराबर करके ग्यारह हज़ार रुपया तक आप यहाँ से विड्रॉ कर सकते हैं। धीरे धीरे पैसा आए तो टॉपअप भी करते रहिए, गिरावट हो तो ज़रूर पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए। रिटायरमेंट के बाद मान के चलता हूँ कि आपने घर अपना बना लिया होगा, तो यहाँ पे सेफ साइड में आप पैसा 12 लाख 15 लाख डाल करके यहाँ से एस डब्ल्यू पी ले सकते हैं। अभी जो चल रहा है ना टेलीविज़न पे, वो सब कुछ एज पर प्लान है। आप डर के बेचेंगे, थोड़ा सा मार्केट डाउन हुआ बेचा, तो फिर उसके बाद मार्केट जब अप होगा तो आपको यहाँ पे खरीदना पड़ेगा। तो ये सब कुछ जो है एज पर प्लान है। मैं हमेशा बोलता हूँ, गाय दूध देती है नहीं देती है, दोहना पड़ता है, इसलिए मार्केट गिरता नहीं है, गिराया जाता है। तो सब कुछ एज पर प्लान चल रहा है, घबराना नहीं है, बीच बीच में पैसा झोंकते जाइए, टाइम दीजिए 10 साल 15 साल, क्योंकि मैं बोला था ना एक राक्षस है और इसमें एक तोते में उसका जान रहता है, तो मार्केट भी उस राक्षस का तोता है, जान सबका यहीं पे है, तो ये जीरो नहीं हो सकता है, ख़त्म नहीं हो सकता है। तो बने रहिए, डरना नहीं है। आपको इसी तरह mutual fund के बारे में और कुछ जानना है, इन्वेस्टमेंट के बारे में जानना है, तो इस नंबर पर मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। आपको mutual fund में पहली बार इन्वेस्ट करना है तो दिए हुए ऐप में रजिस्ट्रेशन करने के बाद हमसे जुड़ सकते हैं। ऐप का और मेरे सर्विस का लाइफ टाइम कोई चार्ज नहीं है। वीडियो अच्छा लगे तो व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी में दोस्तों के बीच इसे ज़रूर शेयर करें। यूट्यूब पे देख रहे हैं तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। आप इसी तरह कमेंट्स क्वेश्चन पूछते रहिए, मैं आपको जवाब देता रहूँगा। Thank you so much.